सरोज खान को अपने अंतिम समय में जो है सलमान खान की चिंता थी इतना ही नहीं वो नमाज में हमेशा उनके लिए दुआ करती थी और हमेशा उनको याद किया करती थी क्या है पूरी खबर मैं ही ना कुमावत आपको फिल्म रिन्नों पर बताऊंगे सरोज खान की बेटी सुकैना खान ने बहुत सारी बाते की है और बहुत सारी बाते अपनी मम्मी यानि की सरोज जी और सलमान खान के बारे में बताई है उनका ये कहना है कि सलमान खान ने उनके परिवार की बहुत मदद की इतना ही नहीं सलमान हमेशा लोगों की मदद के लिए आगे रहते हैं और इसी लिए सरोज जी को इस बात का बुरा लगता था कि लोग क्यों उसको हमेशा गलत समझ लेते हैं वो हमेशा नमाज जब पढ़ती थी तो सलमान के लिए दुआए करती थी उनको इस बात का दुख होता था कि सल्मान को गलत क्यों समझा जाता है किस तरह से सल्मान खान ने सरोज खान के परिवार की मदद की इस पर सुकैना ने एक बयान दिया है और बताया है कि किस तरह जब उनके बेटी की भी हार्ट सर्जरी थी तो सल्माण खान ने उनके परिवार की मदद की खबरी आई थी थोड़े समय पहले कि सरोज खान जी जो है सल्माण से मिलने गई थी उनके पास काम नही était इस बात को लेका जो है वो परिशान रहती थी और सल्माण खान ने का था कि मैं आपकी जरूर कम गा, उनकी बेटी ने जो है जो बायान दिया है, मैं आपको पढ़के सुनाती हूं, उनोंने मुंबई मेरर में इंट्रव्य दिया है, और वो कहते हैं, कि उनोंने जो है, सलमान हमेशा हमारे लिए खड़े रही हैं, उनोंने हमेशा हमारी मदद की है, इतना ही नहीं जब भी उनसे कोई भी मदद मांगता है, वो हमेशा जो है, मदद करने के लिए तयार रहते हैं, वो हमेशा लोगों की मदद करते हैं, लेकिन फिर भी उन्हें गलत समझा जाता है, इस बात को लेकि मेरी मम्मी बहुत परिशान थी, तो उन्होंने बोला, सलमान खान स्टू बार उस समय खड़े रहे हैं, जब जब हमें जरूरत पड़ी है, इतना ही नहीं, सुकैना कहती हैं कि मम्मी जो है, रोज लगाता नमाज पड़ती थी, और वो जो है सलमान की खुशियों के लिए हमेशा दुआएं करती थी, उनको ये बात बुरी लगती थी, कि इतनी सारी अच्छे कामों के बाद भी सलमान सब की मदद करता है, इतने सारे लोगों का धियान रखता है, तो भी उसको गलत क्यों समझा जाता है, तो उनकी मदर को जो है, इस बात का दुख हमेशा रहता था, और नमाज में हमेशा उन्हीं याद रखती थी, सरोज खान की बेटी ने उनकी मदद की है,